शिक्षा जगत से कोई भी खबर सबसे पहले सही और बिल्कुल सटीक विश्लेषण के साथ देखते रहने सब्सक्राइब करें A R career point YouTube channel. घंटी को ऑल पे क्लिक कर ले ताकि आप तक पहुंचे हमारी वीडियो सबसे पहले।
बिहार से जितने भी छात्र मैट्रिक या इंटर की बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण कर लिए, चाहे आप किसी भी बोर्ड से उत्तीर्ण किए हो या किसी भी ईयर में उत्तीर्ण किए हो, अगर आपको सरकारी आईटीआई कॉलेज से आईटीआई करना है या आपको बिहार के सरकारी कॉलेज से डिप्लोमा पॉलिटेक्निक कोर्स करना है तो आपके लिए 2021 के लिए नोटिफिकेशन आ चुका है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको आईटीआई और डिप्लोमा के जो भी क्राइटेरिया फिक्स किया गया है, इससे क्या बेनिफिट है, इस कोर्स करने से आपके आगे कौन कौन अपॉर्चुनिटी मिलेगा, कब से कब आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, इसके लिए क्या योग्यता रखा गया है, इसकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देंगे।
आपको भी आते हैं पढ़ाई में डाउट्स तो पाँच सेकंड में डाउटनट के साथ करो उन्हें आउट। बस अपने सवाल को फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। फिर चाहे आपके सवाल फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी का हो, सीबीएसई, यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश या अन्य स्टेट बोर्ड का हो, यहाँ तक कि कक्षा छठी से बारहवीं आईआईटी, जेई और नीट का सवाल हो, सभी सवालों का वीडियो सॉल्यूशन बस पाँच सेकंड में आपको मिलेंगे डाउटनट ऐप पर। इसके साथ ही डाउटनट पर चल रही है इंडिया की number one daily online video class, वो भी हिंदी और इंग्लिश मीडियम में, जहां पर पूरा कोर्स पढ़ाया जा रहा है। तो आज ही जाकर इन कोर्सेज का हिस्सा बनिए और डाउटनट ऐप इंस्टॉल कीजिए।
ये शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जिन छात्रों को बिहार के सरकारी कॉलेज से आईटीआई करना है तो इसके लिए देखिए 2021 आईटीआई जो cat एग्जाम होता है, जो आपका प्रवेश परीक्षा, उसके लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। आईटीआई के बारे में कुछ हम आपको जानकारी दें तो आईटीआई कुछ ट्रेनिंग कॉलेज होते हैं जो आपको इंडस्ट्री में काम करने के लायक ट्रेनिंग देते हैं। अगर आप आईटीआई कर लेते हैं, इंटरमीडिएट नहीं करते हैं, तो आपके इंटरमीडिएट अर्थात कि टेन प्लस टू और आईटीआई दोनों के डिग्री का सामान्य वैल्यू अर्थात कि आईटीआई करने के बाद आगे आप ग्रेजुएशन कर सकते हैं। आईटीआई दो तरह के कॉलेज कराते हैं, एक तो आपके गवर्नमेंट कॉलेज के माध्यम से होता है जिसके लिए आपको ये परीक्षा उत्तीर्ण करना पड़ता है, और एक होता है प्राइवेट कॉलेज। तो प्राइवेट कॉलेज के लिए कोई क्राइटेरिया नहीं है, सीधे आपको जाना है किसी भी प्राइवेट कॉलेज में, वहां से आप एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन दिक्कत क्या है, सबसे पहला दिक्कत है कि वहां पे आपको फी ज्यादा लिया जाता है। इसके साथ साथ गवर्नमेंट कॉलेज की जो मान्यता है उतना प्राइवेट कॉलेज की मान्यता नहीं है। चाहे आप गवर्नमेंट कॉलेज से करें या प्राइवेट कॉलेज से, आईटीआई के अंतर्गत कुछ प्रमुख कोर्स की आपको जानकारी दे तो उसमें होता है इलेक्ट्रीशियन, फीटर, साथ साथ मैकेनिकल, मैकेनिकल मोटर व्हीकल और मैकेनिकल ट्रैक्टर जैसे या डीजल इंजन जैसे तमाम कोर्स संचालित किया जाता है। आपको भी कम पैसा में बिहार के सरकारी कॉलेज से आईटीआई करना है तो उसके लिए आपको आईटीआई cat एग्जाम निकालना पड़ेगा, जिसको 2021 के लिए नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी कर दिया गया है। तो इस नोटिफिकेशन के आइए सभी महत्वपूर्ण बातों की चर्चा करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे फी की कि कितना आपसे परीक्षा शुल्क लिया जाएगा। तो यदि आप सामान्य पिछड़ा वर्ग या अत्यंत पिछड़ा वर्ग के हैं तो आपको सात सौ पचास रुपया परीक्षा शुल्क देना पड़ेगा। इसके साथ साथ यदि आप अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति कोटि के छात्र हैं तो आपको मात्र सौ रुपया परीक्षा शुल्क के तौर पर जमा करना पड़ेगा। अगर आप विकलांग कोटा के अंतर्गत आते हैं तो आपको चार सौ तीस रुपया देना पड़ेगा। तो ये तो हुआ परीक्षा शुल्क। उसके साथ कुछ महत्वपूर्ण डेट की बात करें, ऑनलाइन आवेदन की शुरुआत पाँच सात से हो जाएगा, अर्थात कि पांच तारीख से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। लास्ट डेट आपको बता दें तो लास्ट डेट है पांच आठ, अर्थात कि पांच अगस्त तक एक मंथ आपको पूरा समय दिया गया है। पांच सात से शुरू होगा और पांच आठ तक आप आवेदन कर सकते हैं।
उसके साथ साथ आपको अगर कोई गलती हो जाता है तो फॉर्म एडिटिंग का भी मौका दिया जाएगा। आप दस आठ से अर्थात कि दस अगस्त से बारह अगस्त के बीच में अपना सुधार भी कर सकते हैं। और परीक्षा की तिथि की बात करें तो समय देखिए लिखा गया सूचित किया जाएगा। ये तो हुआ महत्वपूर्ण डेट जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। कुछ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप मैट्रिक की बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण कर लिए आप फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप इंटर की भी बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण कर लिए तभी आप फॉर्म भर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर आपको मन करता है कि मुझे आईटीआई करना है तो आप कर सकते हैं, क्योंकि इसके लिए कोई भी अधिकतम एज फिक्स नहीं है। आपको कम से कम चौदह साल आपका एज होना चाहिए, अधिकतम आप पच्चीस छब्बीस जितने साल के हैं आपको कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। सिर्फ अगर आपको मैकेनिकल मोटर या व्हीकल और मैकेनिकल ट्रैक्टर कोर्स करना है तो इसके लिए आपको न्यूनतम एज सत्रह वर्ष होना चाहिए। चलिए अब बात करते हैं डिप्लोमा परीक्षा की। अभी ये जो डिप्लोमा प्रवेश परीक्षा के लिए नोटिफिकेशन आया है, ये डिप्लोमा एंट्रेंस कॉम्पिटेटिव एग्जाम है लेटरल एंट्री। देखिए यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा गया क्या है, लेटरल एंट्री, अर्थात कि बाहर से सीधे आपको फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में एंट्री कराने के लिए प्रवेश परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है। अर्थात कि जो मेन एग्जाम जैसे आईटीआई का हो रहा है वैसे नहीं है, लेकिन इसके माध्यम से भी आप अपना एडमिशन करा सकते हैं। इसमें देखिए सीधे आपको स्पष्ट रूप से लिखा गया आपका कहाँ प्रवेश मिलेगा, तो पॉलिटेक्निक संस्थान में डिप्लोमा स्तर के जो भी पाठ्यक्रम है उसमें सीधे आप द्वितीय वर्ष में प्रवेश पा सकते हैं। लेकिन इसके लिए शर्त है कि आपको बारह साइंस अर्थात कि क्लास ट्वेल्व साइंस से आपने उत्तीर्ण किया हो। आइए और कुछ महत्वपूर्ण जानकारी इस नोटिफिकेशन में जो दिया गया उसके बारे में बात करते हैं। तो इसके लिए आप किसी भी कोटि के छात्र हैं को दो हजार दो सौ अर्थात कि टोटल बाईस सौ रुपया आपको परीक्षा शुल्क दिया जाएगा, क्योंकि लेटरल एंट्री का फॉर्म ऐसे ही थोड़ा सा ज्यादा इसका फी रखा जाता है, क्योंकि सीधे आपको सोचिए सेकेंड ईयर में एडमिशन हो जाएगा यदि आप एग्जाम उत्तीर्ण कर लेते हैं तो बाईस सौ रुपया आपसे एग्जाम फी लिया जाएगा। और इसकी भी शुरुआत हो रहा है आपके सेम जो आईटीआई की डेट की हम लोग चर्चा की है, अर्थात कि पाँच सात से शुरुआत होगा और पाँच आठ तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और इसके लिए भी सुधार का आपको समय दिया गया दस अगस्त लेकर ग्यारह अगस्त तक आपको कोई भी दिक्कत होता है तो उसमें आप सुधार कर सकते हैं। एक इनके लिए है तो जो छात्र सिर्फ साइंस मैथ या बायो किसी भी स्ट्रीम से जो फिजिक्स केमिस्ट्री अपना विषय रखें उत्तीर्ण कर लिए हैं वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, या जो टेंथ के बाद आईटीआई किए हैं वो भी छात्र ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आपको आईटीआई कैट आईटीआई आपको सरकारी कॉलेज से करना है तभी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की शुरुआत पाँच सात से होगा और अंतिम डेट पाँच आठ तक पाँच अगस्त तक आप कर सकते हैं, चाहे आपको डिप्लोमा में लेटरल एंट्री से प्रवेश करना है तो। और यदि आप ये जानना चाहते हैं कि आईटीआई एग्जाम या डिप्लोमा में कैसे कैसे प्रश्न पत्र आते हैं, कैसे आप इसको इजीली अपने घर बैठे तैयारी करके कौन सा बुक आपको फॉलो करना है, कैसे आप एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हैं, या और क्या इसके बारे में विशेष आपको जानकारी चाहिए कि और इससे क्या क्या बेनिफिट है, तो इसके बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो अगले वीडियो में हम लोग इसी की चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।